फिल्म अभिनेत्री और रामपुर से पूर्व सांसच जयाप्रदा के खिलाफ कोट ने NBW वारंट यानि की गैर जमानती वारंट जारी किया है आपको बता दें जयाप्रदा पर लोकसभा चुनाओ के दौरान थाना स्वार पर चुनाओ आचार सहिता उलंगन करने का मामला दर्ज है जिसको लेकर जयाप्रदा पिछली कई तारिखों से कोट में उपस्तित नहीं हो रही थी और जयाप्रदा की बरावर कोट में हाजरी माफी आ रही थी इसको लेकर कोट ने नाराजगी जताई और आज भी कोट ने जयाप्रदा को व्यक्तिगत उपस्तिती होने का आदेश दिये थे लेकिन जयाप्रदा आज भी नहीं आई तो कोट ने जयाप्रदा के खिलाफ NBW वारंट जारी किया है और अब इस मामले में अगली सुनवाई 21 अक्टूवर को होनी है इस मामले पर अभी योजन अधिकारी अमरनास तिवारी ने बताया कि जयाप्रदा के खिलाफ थाना सुवर पर चुनाव आचार सहिता उलंगन करने का एक मामला पंजिकरत है जिसमें 15 वली आज 313 CRPC में नियत थी नियायले दोरा विक्तिगत कोट में पेश होने के लिए निर्देश दिये जाने के बाद भी हाँ जयाप्रदा नियायले में उपस्थित नहीं हुई इस पर नियायले ने NBW वारंट जारी करते हुँ 21 अक्टूबर की तिथी नियत की है अमार नातिवारी ने कहा कि NBW का मतलब होता है गैर जमानती वारंट अगली तारीक 21 अक्टूबर है जयाप्रदा के खिलाप थानास्वार पर चुनाव अरसार सहीता के उलंगन का एक मामला पंजकीत है जिसमें पत्रावली या 313 CRPC मिनियत थी लेकिन मानी नाले द्वारा बेते हुट रुपस्थित होने के निर्दे दिये जाने के बावजूद भी जयाप्रदा आज मानी नाले उपस्थित नहीं आई थी इस पर मानी नाले ने NBW जारी करते हुए जिनांग 21 10-23 कीतिति नियत किया NBW को क्या मतलब हो जाए NBW का मतलब हो था गयर जामानती वाराण 21 तारिक लगी है 21 अक्टूबर 21 अक्टूबर